हेलो बच्चों, पिछले वीडियो में हमने Lesson number 10 Chandra Shekhar Azad का हिंदी ट्रांसलेशन, हिंदी में अर्थ पढ़ा था। इस वीडियो में हम Lesson 10 Chandra Shekhar Azad के कुछ कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन, लैंग्वेज प्रैक्टिस और वर्ड पावर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चंस कर लेते हैं, समझ वाले क्वेश्चंस कर लेते हैं। पहला क्या है कि आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। क्वेश्चन ए है, who was popularly known as Azad, what was his favourite Hindi couplet. ठीक है, यानी आज़ाद के रूप में किसे जाना जाता था और उनका पसंदीदा हिंदी दोहा या हिंदी लाइन या कविता क्या थी। ठीक, इसका आंसर होगा Chandra Shekhar Azad was popularly known as Azad, यानी चंद्रशेखर आज़ाद को आज़ाद के रूप में जाना जाता था। His favourite Hindi couplet was, ठीक है, तो उनका पसंदीदा हिंदी दोहा क्या था? दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे, आज़ाद ही रहे हैं, आज़ाद ही रहेंगे। ठीक है, तो ये इनका कपलर था। अब क्वेश्चन बी है, when and where was Chandra Shekhar Azad born, यानी चंद्रशेखर आज़ाद कब और कहाँ पर पैदा हुए थे। तो इसका आंसर हो जाएगा Chandra Shekhar Azad was born on twenty third, twenty third, ठीक, July 1906 in village Bhabra in Jhabua district of Madhya Pradesh. ठीक, तो चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म तेईस जुलाई 1906 को मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले के भाबरा नामक गांव में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है C, name the movement for which he was arrested, यानी इस उस आंदोलन का नाम लिखिए जिसके लिए उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा he was arrested in non violence and non cooperation movement. ठीक है, तो उन्हें अहिंसा और असहयोग आंदोलन में गिरफ्तार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन डी है, what did he, what did the magistrate do, यानी मजिस्ट्रेट ने क्या किया? When he was provoked by Azad, जब वह आज़ाद के द्वारा उकसाए गए यानी गुस्सा दिलाए गए। तो इसका आंसर सिंपली क्या बन जाएगा? The magistrate sentenced Azad to 15 lashes, यानी मजिस्ट्रेट ने आज़ाद जी को 15 कोड़ों की सजा दी। लैशेज में क्या होता है? कोड़े। When he was provoked by him, जब वह उनके द्वारा उकसाए गए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन ई है, why did the British police want to capture Chandra Shekhar Azad, यानी ब्रिटिश पुलिस चंद्रशेखर आज़ाद जी को क्यों पकड़ना चाह रही थी? कैप्चर मीन होता है पकड़ना। तो इसका आंसर क्या होगा? तो Chandra Shekhar Azad was a terror for the British police. For double हो गया, एक कैंसिल हो जाएगा।
ठीक है तो Chandra Shekhar Azad ब्रिटिश पुलिस के लिए क्या थे? एक भय थे, एक डर थे, एक आतंक थे, ठीक। And was on their list, और जो है आज़ाद जी उनकी हिट लिस्ट में थे, यानी वांछित अवांछित सूची में थे। So they wanted to capture him, इसलिए वे उन्हें क्या करना चाह रहे थे? गिरफ्तार करना चाहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है F, what was Azad pledge? Pledge means क्या होगा? प्रतिज्ञा, शपथ या कसम। आज़ाद जी की कसम या प्रतिज्ञा क्या थी? How did he keep it, और इन्होंने इसे कैसे पूरा किया? तो इसका आंसर बनेगा Azad pledge was not being caught alive, यानी आज़ाद की प्रतिज्ञा थी कि उन्हें जीवित ना पकड़ा जाए, ठीक। When he found himself surrounded by the police, जब उन्होंने अपने आप को पुलिस से सराउंडेड घिरा हुआ पाया तो क्या किया था? ही शॉट हिमसेल्फ, तो उन्होंने अपने आप को गोली मार ली थी। Thus he kept his pledge, इस प्रकार से उन्होंने अपनी प्रतिज्ञा, अपनी शपथ को पूरा किया, ठीक है। अब नेक्स्ट हम वर्ड पावर कर लेते हैं। वर्ड पावर, इसमें क्वेश्चन नंबर वन है कि match the words given in column A with their meaning in column B, ठीक है। यानी कॉलम ए में जो शब्द दिए गए हैं उनकी मीनिंग कॉलम बी में दी गई है, उनसे क्या करना है? मैचिंग करवाना है, मिलान करवाना है, ठीक। अब देखिए ए में दिया है फर्स्ट वर्ड क्लच। अब क्लच में क्या होता है? शिकंजा होता है, यानी पकड़। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा देखिएगा, to get free from something ये नहीं होगा, move a person to action ये भी नहीं होगा, to take hold of something tightly यानी किसी को टाइटली जो है पकड़े रहना, इसी को क्या बोलते हैं? क्लच कह सकते हैं। तो अब क्लच का जो मीनिंग है, इंग्लिश मीनिंग है, वो क्या हो जाएगी? To hold of something tightly, ठीक, ये आ जाएगा यहाँ पर इस पे, ठीक। अगला दिया डिस्गाइज्ड। डिस्गाइज्ड मीन्स क्या होता है? वेश बदलना, ठीक है, या वेश बदला। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा? ये लास्ट में आएगा। देखिए to hide one's identity, identity में क्या होता है? पहचान या परिचय, यानी किसी की पहचान को छुपाना, ठीक, यानी रूप बदल लेना। अब स्कैब्ड मीन्स क्या होता है? बच निकला। इसका क्या हो जाएगा? To get free from something, यानी किसी से आज़ाद होके निकल जाना, भाग जाना, इसी को क्या बोलते हैं? To get free from something, ठीक है, ये इंग्लिश मीनिंग हो जाएगी इसकी। अब प्रोवोक्ड दिया है यानी उकसाया। अब उकसाया का क्या हो जाएगा? Move a person to action, यानी किसी भी आदमी को क्रिया करने के लिए उसको उत्साहित करना, ठीक? Move a person to action. अगला है मेंटर। मेंटर मीन्स क्या होता है? सलाहकार या परामर्शदाता। इसका हो जाएगा ट्रस्टेड एडवाइजर, यानी विश्वसनीय सलाहकार। नेक्स्ट है लैंग्वेज प्रैक्टिस। इसमें क्या है क्वेश्चन नंबर वन में? Change the verbs given in the box into past indefinite form, यानी जो बॉक्स में जो वर्ब्स दी गई हैं, क्रियाएँ दी गई हैं, इनको किस फॉर्म में बदलना है? पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म में बदलना है। एंड कंप्लीट द सेंटेंसेस, और इनको पास्ट इंडेफिनिट में चेंज करने के बाद ये जो रिक्त स्थान दिए गए हैं सेंटेंस के, इनको फिल करके इस सेंटेंस को आपको पूरा कर देना है। ठीक, ए में क्या दिया है? शिल्पा वाज खाली जगह and frightened after the accident, यानी एक्सीडेंट के बाद डर गई और क्या हो गई, यानी और शिल्पा को क्या हो गया? शॉक, शॉक यानी उसको धक्का लगा, अचंभित हो गई। ठीक, अब चूंकि यहाँ पर पास्ट इंडिफिनिट फॉर्म भरना है, इसलिए शॉक का पास्ट इंडिफिनिट फॉर्म क्या हो जाएगा? शॉक्ड हो जाएगा, shocked, S H O C K E D. ठीक, नेक्स्ट है B, Vineet fell and himself, यानी विनीत गिर गया और अपने आप को क्या कर लिया? भाई जब गिरेगा कोई तो सीधी सी बात है चोट लग सकती है, चोट लगने का क्या हो जाएगा? इंजर हो जाएगा। अब इंजर तो भरना नहीं है, इसकी कौन सी फॉर्म भरना है? पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म भरना है, तो इंजर की पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म क्या हो जाएगी? इंजर्ड हो जाएगी, इंजर्ड, ये आपका फॉर्म हो गई पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म। ठीक, सी है the water supply was due to storm, यानी आंधी तूफान की वजह से वाटर सप्लाई क्या हो गई? बंद हो गई है ना, यानी कट गई। कटने का क्या हो जाएगा? डिस्कनेक्ट। अब ये चूंकि ये प्रेजेंट फॉर्म है, इसकी हमको किस फॉर्म में चेंज करना है? इसे पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म में चेंज करना है, तो डिस्कनेक्ट का पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म क्या हो जाएगा? Disconnected, disconnected, T E D, due to storm. अगला दिया है डी वाला, the rat as soon as it saw the cat. अब यहाँ पर क्या कौन सी वर्ब भरी जा सकती है? अब चूहा है, अब देखिए यहाँ पर दिया है as it saw the cat, जैसे ही चूहे, चूहे ने बिल्ली को देखा तो क्या होता है? जब भाई चूहा बिल्ली को देखा तो सीधे भाग जाएगा, है ना, रुकेगा तो है नहीं। तो भागना की इंग्लिश क्या होती है? रन होती है। अब ये प्रेजेंट फॉर्म में दी है, अब कौन सी फॉर्म भरना है इस खाली जगह में? पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म भरना है। तो रन का पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म क्या होता है? रैन होता है, रैन, आर ए एन। ठीक, अगला क्या है? The soldier bravely in the battle, यानी सिपाही जो है युद्ध में बहादुरी से क्या करता है? लड़ता है। लड़ना की इंग्लिश क्या हो जाएगी? फाइट हो जाएगी। अब ये प्रेजेंट फॉर्म है, कौन सी फॉर्म बनना है इस खाली जगह में? पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म बनना है। तो इस फाट की, फाइट की पास्ट इंडेफिनिट फॉर्म क्या हो जाएगी? फाट हो जाएगी। क्या?
Fought, F O U G H T हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर दिया है दूसरा, use the following pairs of words, यानी शब्दों के जोड़ों का प्रयोग जो है आपको कहाँ पर करना है, इस वाक्य में करना है। टू ब्रिंग आउट, निकालने के लिए, the difference in their meaning, उनकी मीनिंग में अंतर पैदा करने के लिए। नीचे जो इन शब्दों के जोड़े दिए गए हैं, होमोफोन्स दिए गए हैं। होमोफोन का मतलब होता है जिनका साउंड एक जैसा होता है, बोलने में उनकी ध्वनि एक जैसी होती है। तो ये जोड़े दिए गए हैं, इनको जो है सेंटेंस में यूज करके उनकी जो मीनिंग है उसमें डिफरेंस पैदा करना है, अंतर आपको क्लियर क्लियर बताना है। और यहाँ पर one is done for you, यहाँ पर आपके लिए एक किया गया है, मतलब एक एग्जाम्पल बताया गया है। क्या? सीन, ठीक है। अब सीन का मतलब क्या होता है? देखा जाना। तो have you ever seen the sunset at Mount Abu, क्या आपने माउंट एबू पर कभी सनसेट यानी सूरज के डूबने को देखा है? यहाँ सीन दिया है, सीन का मतलब क्या होता है? दृश्य, नजारा। The scene of the sunset at Mount Abu is marvellous, ठीक है, यानी माउंट एबू का अबू का जो सनसेट है, सूरज का डूबना है, उसका जो दृश्य है वो बहुत ही मार्वेलस है, यानी बहुत ही शानदार है। अब देखिए यहाँ पर आपके लिए कुछ Exercise दिए गए हैं, उनको आपको करना है। ए में दिया है sun sun, new new, hair hair, see see, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर शब्दों के जोड़े दिए गए हैं, इनका जो साउंड है ये मिलता जुलता है, यानी बोलने में ये दोनों एक ही जैसे हैं, होमोफोन्स हैं, बट इनकी जो मीनिंग है वो मीनिंग बहुत ही डिफरेंट है। और इनका जो है आपको सेंटेंस में यूज करना है और इनकी मीनिंग क्लियर कर देना है, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा दिया है सन, ठीक है। अब सन, एस यू एन, सन का मतलब क्या होता है? ये सूर्य होता है, और एस ओ एन सन का मतलब होता है पुत्र या बेटा। हम देखिए यहाँ पर क्लियर एकदम हो रहा है, इसका, इसका अर्थ जो है वो क्लियर हो रहा है। The sun rises in the east, यानी सूरज पूर्व में निकलता है, और S O N son, son माने पुत्र होता है। तो my son is an engineer, मेरा बेटा या मेरा पुत्र एक इंजीनियर है। बी का दिया न्यू, न्यू मीन्स होता है नया, एक के एन ई डब्ल्यू, इसका मीन्स क्या होता है? जानता था या जानती थी या जानते थे, ठीक है। इसका सेंटेंस में यूज कैसे होगा? न्यू मीन्स नया, इसका क्या हो जाएगा? I bought a new mobile, मैंने एक नई मोबाइल खरीदी। अब न्यू मीन्स होता है जानता था, इसका यू वाक्य में कैसे यूज होगा? I knew the boy, मैं उस लड़के को जानता था, who stole in my watch, जिसने मेरी कलम चुराई थी, ठीक है। नेक्स्ट है see hair, H A I R, इसके मीन्स होता है बाल, और एच ए आर ई, इसके मीन्स क्या होता है? खरगोश होता है, ठीक है, खरगोश होता है। अब इसका हम सेंटेंस में यूज कर लेते हैं तो इसकी जो मीनिंग है वो क्लियर हो जाएगी, ठीक। अब देखिए हेयर, हेयर मीन्स बाल, यहाँ पर क्या हो जाएगा? Your hair is so long, आपके जो बाल है वो बहुत ही लंबे हैं। अब यहाँ S E R E, hare means होता है खरगोश, इसका सेंटेंस में यूज कैसे होगा? The hunter killed a hare, यानी शिकारी ने एक खरगोश को मार दिया।
अब डी वाला दिया है sea S double E sea means देखना और S E A sea means क्या होता है? समुद्र होता है, समुद्र होता है। अब इन दोनों वर्ड्स का हम सेंटेंस में यूज़ करके इनकी मीनिंग मीनिंग क्लियर कर लेते हैं। अब देखिए सी मीन्स देखना, इसका वाक्य में कैसे प्रयोग होगा? Can you see the sun क्या आप सूरज को देख सकते हैं? ठीक, अब देखिए नेक्स्ट है S E A sea means होता है समुद्र। यहाँ पर यूज़ कैसे करेंगे? The waves of sea was rising high मतलब क्या होगा कि जो सूरज सॉरी जो समुद्र की लहरें हैं, वो ऊँची उठ रही थी। ठीक है तो ये आपका था कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन लैंग्वेज प्रैक्टिस और कुछ वर्ड्स पावर आई होप ये वीडियोस में जो भी टॉपिक्स आपको बताए गए जो एक्सरसाइज करवाए गए हैं, वो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आए होंगे। ठीक है, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक और नेक्स्ट लेसन के साथ। तब तक के लिए good bye take care thank you धन्यवाद, शुक्रिया।